नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Deepti Singh academy में। दोस्तों यहाँ पर हम आपके लिए एक स्कीम बताने वाले हैं, जी हाँ, जिससे सीधा सीधा आपके खाते में 3000 रुपए आएंगे और वह स्कीम सरकार ने लॉन्च करी है। तो वीडियो अंत तक देखिए दोस्तों, क्योंकि खाते में पैसे आना किसी के लिए बुरी बात नहीं होती, सभी को पैसा चाहिए ही। तो यहाँ पर दोस्तों पूरी कंप्लीट रिपोर्ट हम आपको बताएंगे, तो हो सकता है इस स्कीम से आप भी लाभान्वित हो। तो चलिए देखते हैं दोस्तों पूरा वीडियो, लेकिन उससे पहले साथियों, अगर आप एमपी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आप एमपी परीक्षा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों इस टेस्ट सीरीज के माध्यम से आप शिक्षक वर्ग दो, विज्ञान, इंग्लिश, गणित, हिंदी, सामाजिक विज्ञान, मैथ्स रिवीजन एवं साइंस रिवीजन की तैयारियां कर सकते हैं। एमपीएसआई एवं एमपी कांस्टेबल की तैयारी कर सकते हैं। आरआरबी जूनियर इंजीनियर की भी तैयारियां कर सकते हैं। तो दोस्तों आज ही एमपी परीक्षा ऐप डाउनलोड करें। इस एमपी परीक्षा ऐप टेस्ट सीरीज में आप कूपन कोड का उपयोग भी कर सकते हैं। इस कूपन कोड का उपयोग करने पर आपको टेस्ट सीरीज में 40% का लाभ मिलेगा। यहाँ पर आपको 40% की सीधा सीधा छूट मिलेगी। तो यह कूपन कोड है D double E F G O V forty. तो यहाँ पर यह कूपन कोड उपयोग करें और टेस्ट सीरीज में 40% का लाभ पाएं। तो दोस्तों एमपी परीक्षा ऐप डाउनलोड करें और अपनी सफलता सुनिश्चित करें। तो साथियों यहाँ पर हम आपको कंप्लीट रिपोर्ट बता रहे हैं और वह यही है कि प्रधानमंत्री श्रम धन मानधन योजना जो कि अभी-अभी लागू की गई है, जिसे प्रधानमंत्री पेंशन स्कीम भी कहा जा रहा है। इसके तहत कोई भी असंगठित क्षेत्र से जुड़ा हुआ कामगार जिसकी उम्र 40 वर्ष से कम हो और किसी अन्य सरकारी योजना का फायदा न ले रहा हो, वह इस योजना के तहत हितग्राही हो सकता है। तो सरल शब्दों में दोस्तों हम आपको बता दें कि देश भर के सभी असंगठित प्राइवेट कर्मचारी एवं घरेलू कामगार जैसे घरेलू सहायक, माली, ड्राइवर, इस प्रकार की जो भी कामगार हैं जिनका वेतन या मासिक आय 15,000 रुपए प्रति माह से काफी कम है, तो इस योजना के वे हितग्राही हो सकते हैं, अर्थात वे एलिजिबिलिटी रखते हैं, इस योजना के पात्र हैं। तो अब आप इस स्कीम का फायदा उठाना चाहते हैं तो सबसे पहले जान ले कि कौन सी स्कीम वाले यह फायदा नहीं उठा सकते। मतलब कि अगर आपका पहले से ही नेशनल, नेशनल पेंशन स्कीम या इससे पहले भी कोई सरकारी योजना में आपका नाम है तो वे इसका फायदा नहीं उठा सकते, इसके लिए आवेदन नहीं कर सकते। पति पत्नी में से जिसे पेंशन का लाभ मिल रहा है और यदि उसकी मौत हो जाती है तो उसके बच्चों को भी उसकी पेंशन नहीं मिल सकेगी। इस स्कीम में आवेदन करने वाले व्यक्ति की मासिक आय 15,000 रुपए से कम होनी ही चाहिए। सरकार ने इस पेंशन स्कीम को असंगठित क्षेत्र को ध्यान में रखते हुए पेश किया है। तो दोस्तों चलिए एक बार मुख्य मुख्य बातें देख लेते हैं। सबसे पहला, सरकार इस स्कीम को लाने वाले को 3000 रुपए मासिक पेंशन देगी। दूसरा, आवेदन करने वाले व्यक्ति के पास सेविंग bank अकाउंट और आधार कार्ड होना जरूरी है। तीसरा, व्यक्ति की उम्र 18 साल से कम और 14 साल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। चौथा, 18 साल की उम्र से इस स्कीम को शुरू करते हैं तो हर माह 55 रुपए जमा करने होंगे। पांचवा, 40 साल की उम्र से इस योजना को शुरू करेगा कोई तो हर माह 200 रुपए उसे जमा करने होंगे।
छठा, जितनी रकम आप जमा करेंगे उतनी ही सरकार भी जमा करेगी, यानी निवेश करते ही डबल हो जाएगा। मतलब कि दोनों, चाहे सरकार हो या आप हो, दोनों एक साथ ही यहाँ पर निवेश करेंगे और आने वाले समय में आपको इस स्कीम का लाभ मिलेगा। तो अंतिम यहाँ पर सातवां बिंदु हम आपको बता दें कि 60 साल की उम्र पूरा होने के बाद आपको पेंशन मिलना शुरू हो जाएगी। तो बता चुके हैं कि पेंशन कितनी मिलेगी, तो 3000 रुपए यहाँ पर पेंशन मिलेगी। इसके लिए आपको दोस्तों अभी से ही शुरू कर देना चाहिए, चाहे आपकी उम्र 18 साल से 40 साल हो या 18 साल 40 साल के बीच में हो। तो यहाँ पर काफी अच्छी योजना है दोस्तों, सरकार सीधा सीधा 3000 रुपए महीने की यह योजना लेकर आई है। तो अगर आप एलिजिबिलिटी रखते हैं तो इस योजना में आवेदन दें। दोस्तों वीडियो यहीं पूरा करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, ज्यादा से ज्यादा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन जरूर दबाएं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, आपके सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।